मार्केट की। हमारे साथ HDFC Securities से Anuj Gupta जी मौजूद हैं। Anuj ji, thank you so much ET Now Swadesh को समय देने के लिए। सोने चांदी से पहले शुरुआत करेंगे। सोना तो कल ऑल टाइम हाई के पास रिकॉर्ड करा था, 2600 डॉलर के पार अब पहुंच गया है। तो क्या रणनीति अपनाई अपनानी चाहिए यहाँ पर? थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग कर ले या फिर और तेजी के लिए बने रहें?
गुड मॉर्निंग। देखिए, सेंटीमेंट gold में पॉजिटिव रहे और silver में भी अच्छी कल रिकवरी देखने को मिली। हमें लगता है कि आज के ट्रेडिंग सेशन में भी पॉजिटिविटी रहेगी, क्योंकि जिस तरीके से point five zero interest rate cut होने का कंसेशन आ रहा है और कल ईसी ने भी ईसीबी ने भी लोअर इंटरेस्ट रेट किए, तो उसकी वजह से हमने देखा कि जो डॉलर इंडेक्स है उसमें गिरावट देखने को मिली और gold और silver अगेन एक पॉजिटिव मोमेंटम में जैसा हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वैसे ही आता हुआ दिखाई दिया। हमें लगता है कि अभी भी तेजी बरकरार रहेगी, तो इंट्राडे के लिए भी खरीदारी करना चाहिए पोजिशनली। हालांकि अभी भी लॉन्ग टर्म ट्रेंड पॉजिटिव है, हमें लगता है कि इंट्राडे के लिए भी आज इंट्राडे में खरीदारी बना के चल सकते हैं gold और silver में।
ठीक है, तो ये है सलाह सोने चांदी पर आपके लिए। इंट्राडे में भी आज खरीदारी का ट्रेड ले सकते हैं। कच्चे तेल में भी इस बीच तेजी आई है। गल्फ ऑफ मेक्सिको में तूफान की चिंता से आउटपुट पर असर पड़ा और इसके चलते हमने कच्चे तेल में भी तेजी देखी। अनुज जी, क्या यहाँ से कच्चे तेल की में आप और तेजी देख रहे हैं?
देखिए, हमें लगता है कि क्रूड अभी एक रेंज में ही रहेगा। हाँ, यहाँ पर कोई क्लियर फंडामेंटल नहीं है। हालांकि हमने इसमें बड़ी गिरावट देखी थी। फिलहाल हमें लगता है कि अभी ये छह हज़ार चार सौ से लेकर छह हज़ार छह सौ के बीच मूव करता रहेगा। तो एक रेंज बाउंड ट्रेडिंग क्रूड में देखने को मिल सकती है। हमें लगता है कि थोड़ा वेट एंड वॉच करना चाहिए Crude Oil में।
ठीक है, वेट एंड वॉच की रणनीति अपनाइए। क्रूड में एक रेंज बाउंड सेशन रह सकता है। और Base Metals में कहाँ मौके देख रहे हैं आप अनुज?
देखिए, बेस मेटल में खरीदारी का ट्रेंड देखा जा सकता है। जिस तरीके से silver में मोमेंटम आया तो इंडस्ट्रियल मेटल के अंदर हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एक पॉजिटिविटी मोमेंटम आ सकता है। कॉपर भी लोअर लेवल से रिकवर हुआ है, तो कॉपर में खरीदारी का ट्रेड बना सकते हैं करीबन 792, 793 के आसपास। स्टॉप लॉस 788 का लगाएं, टारगेट 803 तक देखा जा सकता है। तो कॉपर में खरीदारी का ट्रेड लेके चल सकते हैं।
तो ये है सलाह कॉपर पर खरीदारी करने की सलाह 803 के लक्ष्य के लिए। ऑलराइट अनुज जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका आज समय देने के लिए और ये रणनीति सुझाने के लिए आज कमोडिटी मार्केट से जुड़ी। चलिए फिलहाल इस ब्रोकरेज रिपोर्ट की हमारे साथ वरुण दुबे जुड़ चुके हैं पूरा अपडेट लेकर। वरुण, गुड मॉर्निंग, बताइए।
गुड मॉर्निंग पूजा। तो शुरुआत करूंगा टेलीकॉम स्टॉक्स के साथ, क्योंकि यहाँ पे जेफरीज की रिपोर्ट आई है। भारतीय हेक्साकॉम अपग्रेड किया है, होल्ड से बाय, प्राइस टारगेट बढ़ा दिया है, 1260 से बढ़ा के 1600 का किया है। और भारतीय एयरटेल को भी इन्होंने प्राइस टारगेट बढ़ाया है, 1760 से बढ़ा के 1970 का किया है। बेसिकली इनका कहना है कि जो टैरिफ हाइक किए गए हैं उसका एक बहुत बड़ा फायदा जो है इस पूरे सेक्टर को होगा और खासकर ये दो कंपनीज जो है उनमें आपको ज़्यादा देखने मिलेगा।
आ, इन्होंने अपने रेवेन्यू एबिटा एस्टिमेट्स बढ़ा दिए हैं भारती हेक्साकॉम पे पाँच से बारह परसेंट तक और साथ ही साथ भारती एयरटेल पे पाँच से नौ परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी की है और इसके लिए यहाँ पे अपग्रेड किया गया है। ज्वेलरी स्टॉक्स सिटी की रिपोर्ट है और यहाँ पे टाइटन यहाँ पे हाइक किया है इन्होंने प्राइस टारगेट 3510 से बढ़ा के 4110 और कल्याण ज्वेलर्स पे साढ़े छः सौ से बढ़ा के 770 का किया है। बेसिकली इनका कहना है कि डिमांड जो है वो काफ़ी अच्छी रहने वाली है और हाल ही में जो कस्टम ड्यूटी घटाई गई थी उसका भी फ़ायदा इनको मिलेगा। और जाहिर सी बात है फेस्टिवल सीजन शुरू हो चुके हैं और उसके बाद यहाँ पे सिटी की रिपोर्ट आ रही है। बजाज फिनसर्व एमके की रिपोर्ट है, कवरेज की शुरुआत की है 2150 के प्राइस टारगेट के साथ। इनका कहना है कि खासकर इंश्योरेंस कारोबार जो है वहाँ पे इस कंपनी की काफ़ी बेहतर ग्रोथ देखने मिलेगी। आ, साथ ही साथ इनका कहना है कि एफ वाई ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी सेवन तक जो कंसोलिडेटेड पैट है करीब 24 परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी आपको देखने मिल सकती है। एक बर्नस्टीन की रिपोर्ट है जोमैटो पे, तो वो पहले आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आउट परफॉर्मर का कॉल है और प्राइस टारगेट इन्होंने बढ़ा दिया है 270 से बढ़ा के 275 से बढ़ा के अब 330 का किया है। क्विक कॉमर्स में कंपनी लगातार अच्छी ग्रोथ कर रही है और कहीं ना कहीं इस पूरे इकोसिस्टम में कंपनी जो है सबसे बेटर प्लेस्ड है और इसके लिए ये अपने अर्निंग्स एस्टिमेट जो है उसको भी बढ़ा रहे हैं। आखिरी में सीपीआई पे रिपोर्ट आई है तो ये भी आप जान लीजिएगा। मॉर्गन स्टैनली, यूबीएस और बोफा की रिपोर्ट आई है। इनका कहना है कि सबसे पहले मॉर्गन स्टैनली कह रहा है कि अगस्त सीपीआई जो है वो अबव एक्सपेक्टेशन है, लेकिन अब ये उम्मीद कर रहे हैं कि आरबीआई जो है अपने रेट्स मेंटेन करेगा 6.5 परसेंट तक। यूबीएस भी यही कह रहा है कि आरबीआई जो है फेड के पहले शायद रेट कट करते हुए आपको नहीं दिखाई दे, और बोफा भी यही कह रहा है कि अक्टूबर की आरबीआई की जो मीटिंग है उसमें रेट कट्स पे होल्ड रहेगा। देखते हैं उसके बाद दिसंबर में आरबीआई क्या कहता है। तो इन्फ्लेशन के नंबर्स के बाद ऐसा लग रहा है कि ब्रोकरेज मान लिए कि शायद अक्टूबर में आपको वो रेट कट ना देखने मिले।
ठीक है, तो ये कुछ रिपोर्ट्स आई हैं आज सीपीआई पर जो मैक्रो डेटा आए हैं, उसके बाद बैंक ऑफ अमेरिका सिक्योरिटीज़ की रिपोर्ट आई है और इसके अलावा बजाज फिनसर्व पर एमके ने अपने कवरेज शुरू की है 2150 के लक्ष्य के साथ। भारती हेक्साकॉम पर भी आज जेफरीज ने अपने लक्ष्य बढ़ाए हैं, 1260 से बढ़ाकर 1600 का कर दिया है, तो आज इस स्टॉक पर भी नज़र रखिए। और भारती एयरटेल जैसे स्टॉक्स भी फोकस में रहेंगे। और आज ज्वेलरी शेयरों पर भी नज़र रखिए, टाइटन कल्याण ज्वेलर्स जैसी कंपनियों पर आज सिटी की रिपोर्ट आई है, तो इन तमाम स्टॉक्स पर भी आज फोकस रहेगा।